हलो दोस्तों आदाब नमशकार सत्ष्रीय अकाल दोस्तों मैं खुर्शीद अहमद भाई जी आपका दोस्त भाई जी फरनिचर हाउस में आपका स्वागत करता हूँ और दोस्तों आज मैं आपको डिजाइनिंग वाले पल्ले दिखा रहा हूँ जिसमें हमने CNC से डिजाइन बनाया है लकली की क्वालिटी हमारी गुणवत्ता जो हम बताते हैं कि आपको किस तरह का हम काम देंगे किस तरह की लकली देंगे वो सब आपके सामने हैं डिजाइनिंग वाले दर्वाजे जो मैं आपको दिखा रहा हूँ इसका डिजाइन भी आप देखिए और यह डिजाइन और खुबसूरत तब हो जाता है तब लगता है जब इन पल्लों पर पॉलिश होगी अभी तो यह कोरे पल्ले हैं और आपको सिर्फ दिखाने का मकसद यह होता है कि इसकी क्वालिटी जो हमने दी है लकली कैसी लगाई है वो चीज होती है अभी तो इस प यह वाले पल्ले जो इनका रेट मैं आपको बता दूँ तो डिजाइनिंग वाले पल्ले सिएंसी वाले पल्ले जो यह होते हैं एक जोड़ी यह वाली है यह मुंबाई की जोड़ी है और दूसरी जोड़ी यह वाली है अलग अलग डिजाइने जैसी जिसकी पसंद होती है यह उसको डिजाइन बना के दिया जाता है यह कस्टुमर की अपनी पसंद होती है जैसा आप पसंद करोगी डिजाइन वैसा ही आपको हम डिजाइन बना करके देंगे और यह सिंगल पला है अभी सफाई का फिनीशिंग का काम इन पे चल दा है हलकी फुलकी कहीं हलका फुलका जखम रह जाता है जोड में कहीं दरार टाइप में रह जाती है तो उसको मरमद लगा करके उसके भरने का काम और उसको फिर सफाई करके लगाने काम हमने इसमें होता है तो वो चल रही है फिनीशिंग इसको ये देखिए सागवान की लकली में ये दर्वाजे बनाए गए हैं और दोस्तों जो डिजाइनिंग है इसकी जब इसके उपर पॉलिश होगा तो ये निखर करके एकदम बेहतरीन और बढ़िया खुबसूरत आपको लगेगा तो दोस्तों इन दर्वाजों का जो प्राइज होता है वो 1100 रुपे स्क्वाइर फुट के हिसाब से होता है CNC करके दोनों जोड़िया आपके सामने है अगर ये जोड़िया आपको पसंद है जो डिजाइन हमने इन पर बनाया है अगर आपको ये पसंद है तो आप हमें जरूर बताईए ये देखिए अलग-अलग दोनों जोड़िया अलग-अलग डिजाइन हों में है जैसी पसंद होती है कस्टुमर की वैसे ही हम इस पे डिजाइन हमें बनाना होता है अपनी मर्जी से हम कुछ नहीं करते ये देखिए सब डिजाइन कटा हुआ है इस पर ये आप देख से तो यह सब डिजाइन कटा हुआ है बहुत ही बेतरीन यह सब CNC कंप्यूटर मेशीन से यह डिजाइन कटा हुआ है क्वालिटी जैसे के मैं बताता हूँ आपको के 90% पक्का दूँगा तो इसमें हम आप देख करके बता सकते हो के 90% पे ज्यादा ही है 98% हमने पक्का देने की कोशिश करिए फूल पत्तिया सब यह देखे करीट से मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर आप देख सकते हो के यह लकली है एक नमबर लकली होती है और लकली के अंदर कहीं कहीं कुछ ने कुछ थोड़ा बहुत जो पूरा स्वापर सेट फिनिशिंग होती है वो तो आपको पॉलिश होने के बाद ही नज़र आएगी लेकिन यह इसकी जो बनावट है जो फूल की बनावट है डिजाइनिंग की बनावट है वो आपको चाहे आप कितने भी करीब से देख लीजी उसको हम छुपाते नहीं है बिल्कुल आपको एक एक चीज खरीब से दिखाते हैं यह देखिए यह जब यह इस तरह की चीजे जब आप पॉलिश कराओगे ना यह तो यह सब निखर करके सब एकदम ग्रेंज जो है इसके लकडी के सब उपर आजाएंगे और आपको यह खुबसूरत इमेश्टी और चार चांड लग जाते हैं अभी यह सब जो है ना इस तरह की चीजे जो है यह सब सफाई मांग रही है अभी यह सब चल रही है यह सब साफ हो जाएंगे यह देखिए जो इस तरह के फूसले हैं यह इस तरह के यह सब साफ हो जाएंगे और कहीं कहीं इस पर जहां मरमत का काम होता है वो हलका हलका इस पर मरमत कर दी जाती है यह गड़का हमने लगा रखा है इसका यही काम है इसको मरमत हलकी हलकी मरमत इसको लगा जाती है तो दोस्तों ये दरवाजे जो हमारे बनते हैं वो 1100 रुपे स्क्वाइर फुट के हिसाब से इसमें अगर आप प्लेन दिले वाला डोर बनवाएंगे तो प्लेन दिले वाला इसमें आपको जो बनता है वो प्लेन का मतलब यह होता है कि जैसा ही हमने एक उल्टी सीधी खिलक गया है और इसमें भी दर्वाजे के जैसे जैसा वह दर जोली है कि सब्सक्राइब रहीं है और इदर करव को एक तरफ में इस सामने हैं सबकुछ लक्ली एकदम प्योर प्योर सागवान की लगाई गई गई है कहीं जो whyटनेस आपको यह सकती है बूरा फरेम जो है ना निशे से उपर तक यह पूरा फरेम पका है अब यहां पर इसको चार-पांच इन्ची के जगा में एक सूथ तीन सूथ यह हलका सा डोरा वाइट का आ गया तो इसकी वज़ा से इसको पूरा नहीं निकाला जाता है तो इस तरह की जो है खलकी फुलकी जो है कच्चापन वो 10% में यह चीज आती है और सारा आप देख सकते हो सारे दर्वाजे आपके सामने लगे हुए हैं दूर से करीब से के पूरा एकदम ब्राउन है या नहीं है पूरा एकदम एक नमबर माल है या नहीं है अगर आपको ल जरूर करिए अगर आपको लगे कि नहीं एक नमबर माल नहीं है माल बढ़या नहीं है तो कोई जरूरी नहीं है आप हमें कॉल ना करें जहां से आपका मन चाहिए जहां से आपका दिल चाहिए वहां से आप काम बनवा सकते हो लकड़ी एक पेड़ की एक पेड़ की में एक जैसे ग्रैंस नहीं आ सकते तो यह तो जो हम लकड़ी लगाते हैं दोस्तों यह सब निगम का माल होता है निगम का मतलब यह होता है कि जो सरकारी वन विभाग का माल होता है बनो का माल होता है उस लकड़ी में हम यह दर्वाजे बनाते हैं सरकारी माल जो वन विभाग और सबसे अच्छा माल होता है क्यूंकि एक मुद्दत के बाद पकने के बाद पूरा पूरा पेड को काटा जाता है और जो हाइब्रेड का माल होता है जो हाइब्रेड के लकड़ी होती है उसको जिसकी लोग फार्मिंग करते हैं उसको जल्दी उमर से पहले काड़ दे जाता है तो यह मैंने आपको दर्वाजे दिखा दिये हैं अगर अच्छा लगे तो लाइक करें कमेंट करें और हमें ओर्डर करें स्क्रीन पर आपके नमबर आ रहा है खुदा आफिस